हेलो एवरीवन, HINDI CLUB में तहे दिल से आपका स्वागत है। मैं लेके आई हूँ एक ख़ास वीडियो आपके लिए जो कि टेट और CTET से संबंधित है। आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे छत्तीसगढ़ के क्लास 6 के इतिहास के प्रश्न बैंकों को। तो आइए शुरू करने से पहले हम देखते हैं इसके विषय सूची को। इसके विषय सूची में है इतिहास के स्रोत। अध्याय 1 में हम देखेंगे आदि मानव, अध्याय 2 में सिंधु घाटी की सभ्यता, अध्याय 3 में वैदिक काल, अध्याय 4 में महाजनपद काल, अध्याय 5 में हम देखेंगे नवीन धार्मिक विचारों का उदय, अध्याय 6 में हम देखेंगे मौर्य वंश और राजा अशोक, अध्याय 7 में विदेशों से व्यापार और संपर्क, अध्याय 8 में गुप्त काल और अध्याय 9 और सबसे आखिरी अध्याय होगा ये हमारा, जिसमें हम देखेंगे प्रांतीय राज्य राज्यों का युग। प्रश्न शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि जिस प्रश्न का जवाब आप जानते हो उसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। इससे दो बातें होंगी। पहला ये कि हमें भी पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है और आपका भी सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इतिहास कहते हैं, ऑप्शन में अ है पुराने समय की बातों को। जी हाँ बिल्कुल, अतीत की घटनाओं को इतिहास कहते हैं, पुरानी बातों को इतिहास कहते हैं। नेक्स्ट है, बहुत समय पहले लोग लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, इसलिए वे अपनी बात इसलिए वे अपनी बात कैसे कहते कहते होंगे? तो इसका आंसर होगा ब, चित्र बनाकर कहते थे। जी हाँ बिल्कुल, शैल चित्र इसके उदाहरण हो सकते हैं, है ना। और मध्य प्रदेश, जो कि इसका उदाहरण आप मध्य प्रदेश और दक्षिण उत्तर प्रदेश की गुफाओं से भी प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे शैलचित्र प्राप्त हुए हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कबरा पहाड़ किस जिले में स्थित है? कबरा पहाड़ रायगढ़ जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, शिलालेख कहते हैं। शिलालेख किसे कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा अ, पत्थर पर खोद कर लिखी बातों को। जी बिल्कुल, शिलालेख मतलब होता है पत्थर पर लिखा हुआ लेख, ठीक है। तो शिला मतलब होता है पत्थर और लेख मतलब जो लिखा हुआ हो, तो इसका आंसर हो जाएगा अ, पत्थर पर लिख खोद कर लिखी बातों को। नेक्स्ट देखते हैं, जो पुरानी बसाहटों को खोदकर उनके सदर उनके तथ्यों के बारे में पता लगा उन्हें कहते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? इतिहासकार कहते हैं। नेक्स्ट है, स्थित है लक्ष्मण मंदिर कहाँ स्थित है? सिरपुर में। महंत घासीदास दास संग्रहालय स्थित है। महंत घासीदास संग्रहालय कहाँ स्थित है? रायगढ़ में। बिलासपुर की किरकारी गांव से प्राप्त हुआ है। बिलासपुर पुर जिले की किरकारी गांव से क्या प्राप्त हुआ है? तो वहाँ से हमें लकड़ी के स्तंभ लेख प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है, सिंघननपुर की गुफाओं से गुफाओं में आदि मानव काल के क्या थे? आदि मानव काल के होंगे, क्या होंगे वहाँ पे? शैल चित्र, ठीक है, वहाँ से हमें शैल चित्र मिले, जो कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको भी बताया। नेक्स्ट है, रवि अपने मित्रों के साथ संग्रहालय देखने गया, वहाँ उसने देखा। तो हम सभी जानते हैं संग्रहालय में पुराने ज़माने की बहुत सारी चीज़ें इकट्ठा करके रखी गई होती है। तो इसका उत्तर हो जाएगा प्राचीन दुर्लभ वस्तुओं का संग्रह। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, पुराने ग्रंथों से हमें पता चलता है, पुराने ग्रंथों से हमें उस समय के सामाजिक आर्थिक जीवन का पता चलता है, जो कि ऑप्शन ए है, अ है। तो ठीक है, नेक्स्ट चैप्टर हम देखते हैं जो कि हमारा होगा आदि मानव। क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं, आदि मानव को बर्तन एवं चूल्हों की ज़रूरत नहीं होती थी क्योंकि उन्हें, क्यों नहीं होती थी? क्योंकि उन्हें आग का ज्ञान नहीं था। ऑप्शन ए, उन्हें आग का ज्ञान नहीं था। ठीक है, यहाँ पे एक प्रश्न बनता है कि आग का आविष्कार कब हुआ था, तो अगर आपको ये इसका उत्तर पता हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। नेक्स्ट है, आदि मानव आग का उपयोग करते थे, तो वो आग का उपयोग कर, क्यों करते थे? मांस को भूनकर खाने में, जानवरों से ठंड से बचने में। तो यहाँ पे तीनों ऑप्शन सही है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा द उपरोक्त सभी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, आदि मानव के औजार से बने होते थे क्योंकि आदि मानव के औजार थे, औजार पत्थरों से बने होते थे क्योंकि पत्थर बहुत आसानी से मिल जाते थे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, आदि मानव का पहला पालतू पशु था। तो हम सभी जानते हैं कि आदि मानव का पहला पशु, पालतू पशु क्या था? कुत्ता था। ठीक है, क्वेश्चन फाइव है, झूम खेती कहते हैं, झूम खेती कहते हैं किसे कहते हैं झूम खेती? तो झूम खेती जो जिसके बारे में हम एनसीईआरटी बुक में भी पढ़े हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा दो तीन साल तक फसल उगाने के बाद उसे खाली छोड़ दिया जाता था। जी हाँ बिल्कुल, झूम खेती उसे ही कहा जाता है जहाँ पे दो या तीन साल तक तक कंटिन्यू खेती की जाती है और फिर उसकी उर्वरा शक्ति बढ़ाने के लिए उससे छोड़ दिया जाता था और फिर दूसरी जगह पे उसे दूसरी जगह पे लोग जाते थे और फिर वहाँ पे फिर दो तीन साल तक खेती करते थे। तो ऐसे ही उनका सिलसिला बना रहता था, जिसे हम झूम खेती कहते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा सिंधु घाटी की। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा स्थित है। मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा कहाँ स्थित है? तो ये पाकिस्तान के पंजाब एवं सिंध प्रांत में स्थित है। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी की सभ्यता थी। सिंधु घाटी की सभ्यता कैसी थी? तो नगरीय सभ्यता थी। नेक्स्ट है, मोहनजोदड़ो के नगर बसे थे। मोहनजोदड़ो के नगर जो थे वो कैसे बसे थे? तो एक निश्चित योजना के अनुसार बसे थे। नेक्स्ट है, हड़प्पा संस्कृति का विकास हुआ। हड़प्पा संस्कृति का विकास सिंधु नदी के किनारे हुआ। मोहनजो नेक्स्ट है, मोहनजोदड़ो की खुदाई से में प्राप्त हुआ है। मोहनजोदड़ो की खुदाई में क्या प्राप्त हुआ है? तो एक सुनियोजित नगर प्राप्त हुआ है।
नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता विकसित हुई। सिंधु सभ्यता विकसित हुई पैंतीस सौ से चार हज़ार वर्ष पूर्व। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता भारत में पाई गई। सिंधु सभ्यता भारत में पाई गई मतलब वो कहाँ कहाँ पाई गई? तो राजस्थान के कालीबंगा में भी सिंधु सभ्यता पाई गई है, पंजाब के रोपड़ में पाई गई है और गुजरात के लोथल में पाई गई है। इसलिए इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी जगह। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी के लोग विदेशी व्यापार करते थे। सिंधु घाटी के लोग जो थे वो विदेशी व्यापार कैसे करते थे? तो वे लोग जल मार्ग से विदेशी व्यापार करते थे। आप देख सकते हैं मैप में कि सिंधु घाटी के जस्ट नीचे अरब सागर है, यानी समुद्र है। तो वहाँ पे वे लोग जल से, जल मार्ग से विदेशी व्यापार करते थे। नेक्स्ट है, गोदी कहते हैं। गोदी किसे कहते हैं? तो समुद्र के किनारे स्थित वह स्थान जहाँ जहाँ जहाज खड़ा किया जाता था उसे ही गोदी कहते हैं। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी वासी को ज्ञान नहीं था। सिंधु घाटी वासी को किस चीज़ का ज्ञान नहीं था? तो उन्हें लोहे का ज्ञान नहीं था। एक चीज़ मैं और बता दूं यहाँ पे कि सिंधु सभ्यता को कांस्य युग भी कहा जाता है। वे लोग कांसा से परिचित थे। कांसा के बहुत चीज़, बहुत सारी चीज़ भी हमें प्राप्त हुए हैं। तो ये हो गया सिंधु घाटी की सभ्यता से प्रश्न। नेक्स्ट है हमारा वैदिक काल। नेक्स्ट चैप्टर है वैदिक काल, उससे प्रश्न देखेंगे हम। तो प्रश्न शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या एक है, पैंतीस सौ से चार हज़ार पूर्व, पैंतीस सौ से चार हज़ार वर्ष पूर्व सिंधु सरस्वती नदी के मैदान में एक नई संस्कृति का विकास हुआ, उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो उसे वैदिक संस्कृति कहते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, वैदिक संस्कृति को विकसित किया गया। तो वैदिक संस्कृति को किसके द्वारा विकसित किया गया? तो ये आर्यों के द्वारा विकसित किया गया। वेदों की भाषा है, वेदों की भाषा हम सभी जानते हैं कि वेदों की भाषा संस्कृत है। विश्व का सबसे प्राचीन ग्रंथ, तो विश्व का सबसे प्राचीन ग्रंथ ऋग्वेद है। वेद चार है, ये तो हम सभी जानते हैं, जिसमें पहला वेद है ऋग्वेद, फिर है यजुर्वेद, फिर सामवेद, फिर अथर्ववेद है। अथर्ववेद वेद जो है वो सबसे लास्ट का वेद है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव देखें, वैदिक काल के लोग लोगों का प्रमुख व्यवसाय पशुपालन था, क्योंकि वैदिक काल के लोगों का प्रमुख व्यवसाय जो था वो पशुपालन था, क्योंकि वे वे लोग जो थे वो पालतू पशु से परिचित हो चुके थे। एक सवाल मैं आपसे ये करना चाहूँगी यहाँ पे कि अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि आर्यों का जो था वो प्रिय पशु कौन सा था। इसका जवाब आप अगर जानते हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।
और एक बात मैं और बता दूं कि आर्य जो थे वो गाय को अधन्या मानते थे, यानी न मारे जाने वा नहीं, जिसे लोग वे लोग नहीं मार मारते थे। अगर कोई गाय को मार देता था या फिर उसे घवाहिल कर देता था तो वेदों में उसे मृत्यु दंड देने की व्यवस्था की गई थी या फिर देश से बाहर निकाल दिया जाता था वैसे लोगों को। और ऐसे भी आज के समय में भी गाय को हम लोग गौ माता के रूप में देखते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। वैदिक काल के कारीगर इनमें से लकड़ी का कौन सा सामान बनाते थे? तो वैदिक काल के जो कारीगर थे वो रथ बनाया करते थे लकड़ी का, ठीक है। नेक्स्ट है, उत्तर वैदिक काल में कृष्ण अयस्क या काला धातु कहते हैं। उत्तर वैदिक काल में कृष्ण अयस्क या काला धातु किसे कहते हैं? तो लोहा को कहते हैं। ऐसे भी आप याद रख सकते हैं कि लोहा जो है वो काला होता है और लोहा एक धातु भी है, तो उसे हम याद ऐसे भी रख सकते हैं। और इसे लोहा को श्याम अयस्क भी कहा जाता था। श्याम का मतलब भी काला होता है और यहाँ कृष्ण का मतलब भी काला होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उत्तर वैदिक काल में परिवार के सबसे बुजुर्ग मुखिया को कहा जाता था। उत्तर वैदिक काल में सब परिवार के सबसे बुजुर्ग मुखिया को क्या कहा जाता था? तो वे लोग उसको गृहपति कहते थे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, सूक्त का अर्थ है। सूक्त का अर्थ है अच्छी तरह से बोले गए मंत्र, ठीक है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन उत्तर वैदिक काल की रचना नहीं है? उत्तर वैदिक काल की रचना नहीं पूछा जा रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे हो जाएगा ऋग्वेद, ठीक है। नेक्स्ट है, ईस्वी सन प्रारंभ माना जाता माना जाता है। ईस्वी सन जो प्रारंभ माना जाता है वो कब से माना जाता है? तो वो माना जाता है ईसा मसीह के जन्म के समय से। ईसा मसीह का जब जन्म हुआ था उसी वर्ष से ईस्वी सन प्रारंभ माना जाता है, जिसे हम लोग एडी भी कहते हैं। एडी मतलब है एनो डोमिनी, यानी ईसा ईसा मसीह के जन्म के समय से। नेक्स्ट चैप्टर है महाजनपद काल। ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है, इससे भी बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं, टीचर्स के एग्जाम में, जो भी टीचर्स वगैरह के एग्जाम या फिर अदर्स एग्जाम भी होते हैं उसमें इससे क्वेश्चन बहुत रहते हैं। तो चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, प्राचीन भारत में महाजनपद की संख्या थी। तो प्राचीन भारत में महाजनपद की जो संख्या थी वो कितनी थी? वो सोलह थी। भारतवर्ष को सोलह जनपद में बांटा गया, बांटा हुआ था और उनकी संख्या जो थी वो सोलह थी।
नेक्स्ट है, किसी राजा के मरने के बाद उसके बड़े बेटे को राजा बनाने की प्रथा को कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? वंशानुगत, वंश के अनुसार वो लोग राजा बनते थे। ठीक है, नेक्स्ट है, महाजनपद काल में अवंती राज्य की राजधानी थी। महाजनपद काल में अवंती राज्य की राजधानी उज्जैन थी। महाजनपद काल में मगध राजा की राजधानी थी। मगध राजा की राजधानी थी वो राजगृह थी। ठीक है, नेक्स्ट है, मगध का प्रमुख राजा था। मगध का प्रमुख राजा था बिंबिसार। नेक्स्ट है, नंदवंश का था। नंदवंश का अंतिम राजा था वो धनानंद था। ठीक है, नेक्स्ट है, महाजनपद काल में सब में पहले लेन देन होता था। महाजनपद काल में लेन देन कैसे होता था? तो वो वस्तु के बदले वस्तु से होता था। पहले सिक्के धातु के टुकड़े के बनाए जाते थे। पहले सिक्के धातु के टुकड़ों के बनाए जाते थे। कैसे बनाए जाते थे? तो टुकड़ों पर ठप्पा लगाकर बनाए जाते थे। नेक्स्ट है, सिक्कों के प्रचलन से व्यापार हो गया। तो जाहिर सी बात है, सिक्कों के प्रचलन से व्यापार सुगम हो गया, आसान हो गया। पहले लोग वस्तु के बदले वस्तु कर देते थे, तब जाके उन्हें वस्तु देते थे, फिर तब उसके बदले फिर उन्हें कोई वस्तु मिलती थी। और अब बहुत आसान हो गया कि सिक्का देने के बाद आप वस्तु ले सकते हैं, तो ये बहुत ही आसान हो गया। नेक्स्ट है, यूनान के मकदूनिया राजा रा, यूनान के मकदूनिया राज्य का राजा था। तो यूनान के मकदूनिया राज्य का राजा कौन था? सिकंदर था। महाजनपद काल में किसानों को अपने उपज का कितना भाग कर के रूप में देना पड़ता था? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो उन्हें देना पड़ता था छठवां भाग। छठवां भाग वो अपने अन, अपने जो अपनी उपज का वो दे दिया करते थे कर के रूप में। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा स्थित है। मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा कहाँ स्थित है? तो ये पाकिस्तान के पंजाब एवं सिंध प्रांत में स्थित है। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी की सभ्यता थी। सिंधु घाटी की सभ्यता कैसी थी? तो नगरीय सभ्यता थी। नेक्स्ट है, मोहनजोदड़ो के नगर बसे थे। मोहनजोदड़ो के नगर जो थे वो कैसे बसे थे? तो एक निश्चित योजना के अनुसार बसे थे। नेक्स्ट है, हड़प्पा संस्कृति का विकास हुआ। हड़प्पा संस्कृति का विकास सिंधु नदी के किनारे हुआ। मोहनजो नेक्स्ट है, मोहनजोदड़ो की खुदाई से में प्राप्त हुआ है। मोहनजोदड़ो की खुदाई में क्या प्राप्त हुआ है? तो एक सुनियोजित नगर प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता विकसित हुई। सिंधु सभ्यता विकसित हुई पैंतीस सौ से चार हजार वर्ष पूर्व।
नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता भारत में पाई गई। सिंधु सभ्यता भारत में पाई गई मतलब वो कहाँ कहाँ पाई गई? तो राजस्थान के कालीबंगा में भी सिंधु सभ्यता पाई गई है, पंजाब के रोपड़ में पाई गई है और गुजरात के लोथल में पाई गई है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी जगह। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी के लोग विदेशी व्यापार करते थे। सिंधु घाटी के लोग जो थे वो विदेशी व्यापार कैसे करते थे? तो वे लोग जल मार्ग से विदेशी व्यापार करते थे। आप देख सकते हैं मैप में कि सिंधु घाटी के जस्ट नीचे अरब सागर है, यानी समुद्र है, तो वहाँ पे वे लोग जल से, जल मार्ग से विदेशी व्यापार करते थे। नेक्स्ट है, गोदी कहते हैं। गोदी किसे कहते हैं? तो समुद्र के किनारे स्थित वह स्थान जहाँ जहाँ जहाज खड़ा किया जाता था उसे ही गोदी कहते हैं। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी वासी को ज्ञान नहीं था। सिंधु घाटी वासी को किस चीज़ का ज्ञान नहीं था? तो उन्हें लोहे का ज्ञान नहीं था। एक चीज़ मैं और बता दूं यहाँ पे कि सिंधु सभ्यता को कांस्य युग भी कहा जाता है। वे लोग कांसा से परिचित थे। कांसा के बहुत चीज़, बहुत सारी चीज़ भी हमें प्राप्त हुए हैं। तो ये हो गया सिंधु घाटी की सभ्यता से प्रश्न। नेक्स्ट है हमारा वैदिक काल। नेक्स्ट चैप्टर है वैदिक काल, उससे प्रश्न देखेंगे हम। तो प्रश्न शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या एक है, पैंतीस सौ से चार हज़ार पूर्व, पैंतीस सौ से चार हज़ार वर्ष पूर्व सिंधु सरस्वती नदी के मैदान में एक नई संस्कृति का विकास हुआ, उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो उसे वैदिक संस्कृति कहते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, वैदिक संस्कृति को विकसित किया गया। तो वैदिक संस्कृति को किसके द्वारा विकसित किया गया? तो ये आर्यों के द्वारा विकसित किया गया। वेदों की भाषा है, वेदों की भाषा हम सभी जानते हैं कि वेदों की भाषा संस्कृत है। विश्व का सबसे प्राचीन ग्रंथ, तो विश्व का सबसे प्राचीन ग्रंथ ऋग्वेद है। वेद चार है, ये तो हम सभी जानते हैं, जिसमें पहला वेद है ऋग्वेद, फिर है यजुर्वेद, फिर सामवेद, फिर अथर्ववेद है। अथर्ववेद वेद जो है वो सबसे लास्ट का वेद है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव देखें, वैदिक काल के लोग लोगों का प्रमुख व्यवसाय पशुपालन था, क्योंकि वैदिक काल के लोगों का प्रमुख व्यवसाय जो था वो पशुपालन था, क्योंकि वे वे लोग जो थे वो पालतू पशु से परिचित हो चुके थे। एक सवाल मैं आपसे ये करना चाहूँगी यहाँ पे कि अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि आर्यों का जो था वो प्रिय पशु कौन सा था। इसका जवाब आप अगर जानते हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और एक बात मैं और बता दूं कि आर्य जो थे वो गाय को अधन्या मानते थे, यानी न मारे जाने वा नहीं, जिसे लोग वे लोग नहीं मार मारते थे। अगर कोई गाय को मार देता था या फिर उसे घवाहिल कर देता था तो वेदों में उसे मृत्यु दंड देने की व्यवस्था की गई थी, या फिर देश से बाहर निकाल दिया जाता था वैसे लोगों को। और ऐसे भी आज के समय में भी गाय को हम लोग गौ माता के रूप में देखते हैं।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। वैदिक काल के कारीगर इनमें से लकड़ी का कौन सा सामान बनाते थे? तो वैदिक काल के जो कारीगर थे वो रथ बनाया करते थे लकड़ी का, ठीक है। नेक्स्ट है, उत्तर वैदिक काल में कृष्ण अयस्क या काला धातु कहते हैं। उत्तर वैदिक काल में कृष्ण अयस्क या काला धातु किसे कहते हैं? तो लोहा को कहते हैं। ऐसे भी आप याद रख सकते हैं कि लोहा जो है वो काला होता है और लोहा एक धातु भी है, तो उसे हम याद ऐसे भी रख सकते हैं। और इसे लोहा को श्याम अयस्क भी कहा जाता था। श्याम का मतलब भी काला होता है और यहाँ कृष्ण का मतलब भी काला होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उत्तर वैदिक काल में परिवार के सबसे बुजुर्ग मुखिया को कहा जाता था। उत्तर वैदिक काल में सब परिवार के सबसे बुजुर्ग मुखिया को क्या कहा जाता था? तो वे लोग उसको गृहपति कहते थे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, सूक्त का अर्थ है। सूक्त का अर्थ है अच्छी तरह से बोले गए मंत्र, ठीक है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन उत्तर वैदिक काल की रचना नहीं है? उत्तर वैदिक काल की रचना नहीं पूछा जा रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे हो जाएगा ऋग्वेद, ठीक है। नेक्स्ट है, ईस्वी सन प्रारंभ माना जाता माना जाता है। ईस्वी सन जो प्रारंभ माना जाता है वो कब से माना जाता है? तो वो माना जाता है ईसा मसीह के जन्म के समय से। ईसा मसीह का जब जन्म हुआ था उसी वर्ष से ईस्वी सन प्रारंभ माना जाता है, जिसे हम लोग एडी भी कहते हैं। एडी मतलब है एनो डोमिनी, यानी ईसा ईसा मसीह के जन्म के समय से। नेक्स्ट चैप्टर है महाजनपद काल। ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है, इससे भी बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं, टीचर्स के एग्जाम में, जो भी टीचर्स वगैरह के एग्जाम या फिर अदर्स एग्जाम भी होते हैं उसमें इससे क्वेश्चन बहुत रहते हैं। तो चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, प्राचीन भारत में महाजनपद की संख्या थी। तो प्राचीन भारत में महाजनपद की जो संख्या थी वो कितनी थी? वो सोलह थी। भारतवर्ष को सोलह जनपद में बांटा गया, बांटा हुआ था और उनकी संख्या जो थी वो सोलह थी। नेक्स्ट है, किसी राजा के मरने के बाद उसके बड़े बेटे को राजा बनाने की प्रथा को कहते हैं। तो उसे क्या कहते हैं? वंशानुगत, वंश के अनुसार वो लोग राजा बनते थे, ठीक है। नेक्स्ट है, महाजनपद काल में अवंती राज्य की राजधानी थी। महाजनपद काल में अवंती राज्य की राजधानी उज्जैन थी। महाजनपद काल में मगध राजा की राजधानी थी। मगध राजा की राजधानी थी वो राजगृह थी, ठीक है। नेक्स्ट है, मगध का प्रमुख राजा था। मगध का प्रमुख राजा था बिंबिसार। नेक्स्ट है, नंदवंश का था। नंदवंश का अंतिम राजा था वो धनानंद था, ठीक है। नेक्स्ट है, महाजनपद काल में सब में पहले लेन देन होता था। महाजनपद काल में लेन देन कैसे होता था? तो वो वस्तु के बदले वस्तु से होता था।
पहले सिक्के धातु के टुकड़े के बनाए जाते थे। पहले सिक्के धातु के टुकड़ों के बनाए जाते थे। कैसे बनाए जाते थे? तो टुकड़ों पर ठप्पा लगाकर बनाए जाते थे। नेक्स्ट है, सिक्कों के प्रचलन से व्यापार हो गया। तो जाहिर सी बात है, सिक्कों के प्रचलन से व्यापार सुगम हो गया, आसान हो गया। पहले लोग वस्तु के बदले वस्तु देते थे, तब जाके उन्हें वस्तु देते थे, फिर तब उसके बदले फिर उन्हें कोई वस्तु मिलती थी। और अब बहुत आसान हो गया कि सिक्का देने के बाद आप वस्तु ले सकते हैं, तो ये बहुत ही आसान हो गया। नेक्स्ट है, यूनान के मकदूनिया राजा रा, यूनान के मकदूनिया राज्य का राजा था। तो यूनान के मकदूनिया राज्य का राजा कौन था? सिकंदर था। महाजनपद काल में किसानों को अपने उपज का कितना भाग कर के रूप में देना पड़ता था? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो उन्हें देना पड़ता था छठवां भाग। छठवां भाग वो अपने अन, अपने जो अपनी उपज का वो दे दिया करते थे कर के रूप में। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा नवीन धार्मिक विचारों का उदय। आइए देखते हैं इसके प्रश्न। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, किस धर्म में महापुरुषों को तीर्थंकर कहा जाता है? तो ये हम सभी जानते हैं कि जैन धर्म में महापुरुषों को तीर्थंकर कहा जाता है। जैसा कि आप, आपको मैं बता दूं कि जैन धर्म के संस्थापक और प्रथम तीर्थंकर जो थे वो ऋषभ देव थे, और भगवान महावीर जो थे वो चौबीसवें तीर्थंकर और वे सबसे अंतिम तीर्थंकर हुए थे थे। यहाँ पे एक सवाल मैं आपसे करती हूँ कि जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? अगर आपको इसका जवाब आता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। नेक्स्ट है, त्रिरत्न एवं पंच महाव्रत किस धर्म से संबंधित है? तो त्रिरत्न और पंच महाव्रत जो है वो जैन धर्म से संबंधित है। त्रिरत्न के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये त्रिरत्न जो है वो सम्यक ज्ञान, सम्यक दर, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण है। नेक्स्ट है, जैन धर्म में कैवल्य प्राप्ति का अर्थ है। कैवल्य प्राप्ति का अर्थ होता है सच्चे ज्ञान की प्राप्ति। जब महावीर को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी तो उसे ही कैवल्य प्राप्ति कहा जाता है। नेक्स्ट है, जैन धर्म को में किसको जीन और महावीर कहा गया है? तो जीन का मतलब होता है विजेता, और जैन धर्म जो है, जैन शब्द जो है वो भी जीन शब्द से ही से निकला हुआ है, इसका अर्थ होता है विजेता। तो जीन और महावीर दोनों शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ था? वर्धमान के लिए। वर्धमान जो है वो महावीर के बचपन का नाम था।
नेक्स्ट है, निवारण से आश्रय, आश्रय है। निवारण से आश्रय, निवारण का मतलब क्या होता है? आश्रय मतलब होता है मतलब, इसका मतलब क्या है? तो निवारण से मतलब है मृत्यु। और जब महावीर की मृत्यु हुई थी तो उसे निवारण कहा गया था और उनकी मृत्यु चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में हुई थी। और कहाँ हुई थी? तो उनकी मृत्यु हुई थी बिहार राज्य के पावापुरी में, पावापुरी के राजगीर में, ठीक है। और इनका जन्म कब हुआ था, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दें। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था, तो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। कई बार लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि गौतम बुद्ध के बचपन का क्या नाम था, महावीर के बचपन का क्या नाम था। तो बहुत आसान है, अगर आप थोड़ा सा सोचिए यहाँ पे तो बहुत आसानी से आप इसे समझ जाओगे। जैसे देखिए गौतम बुद्ध और सिद्धार्थ, ठीक है, तो बुद्ध में जो the the संयुक्त है लिखा हुआ है, वैसे ही सिद्धार्थ में भी the the संयुक्त है, ठीक है। तो इससे आप पहचान लोगे कि गौतम बुद्ध में आ, के बचपन का नाम सिद्धार्थ है। ऑप्शन में आप देखोगे, थोड़ा सा सोचोगे तो वहाँ पे हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक ऑप्शन में सुदोधन भी दिया हुआ है, तो वैसा नहीं है। आप वैसे तो आप इतना तो आपको ध्यान में होगा ही कि वर्धमान और सिद्धार्थ यही दोनों जो है बचपन का ही नाम है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। बोधि वृक्ष कहा जाता है, बोधि वृक्ष किसे कहा जाता है? तो बोधि वृक्ष पीपल के वृक्ष को कहा जाता है। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। गौतम बुद्ध ने अपना उपदेश किस भाषा में दिया था? तो वे अपना गौतम बुद्ध जो थे अपना अपना उपदेश प्राकृत भाषा में दिए थे, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट है त्रिपिटक। त्रिपिटक में है, त्रिपिटक में क्या है? तो त्रिपिटक में बौद्ध धर्म की शिक्षा है। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा मौर्य वंश और राजा अशोक। देखते हैं क्वेश्चन फर्स्ट, किस राजा ने चाणक्य की मदद से मगध के राजा को हराया था? तो चंद्रगुप्त राजा ने चाणक्य की मदद से मगध के राजा को हराया था। नेक्स्ट है, चाणक्य द्वारा लिखित किस पुस्तक से उस समय की शासन व्यवस्था संबंधित जानकारियाँ मिलती है? तो किस पुस्तक से? तो वो पुस्तक थी अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र की जो पुस्तक थी उसी से उस समय की शासन व्यवस्था की जानकारियाँ मिलती है। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त के पौत्र नाती का नाम था। चंद्रगुप्त मौर्य के नाती का क्या नाम था? तो उनके नाती का नाम था अशोक। नेक्स्ट है धमम का तात्पर्य। धमम का मतलब होता है कर्म से है, ठीक है। धमम का मतलब कर्म से है। अशोक के धमम में कर्म कर्म पे बहुत ही विशेष जोर दिया गया था, कर्तव्य अच्छा हो उस पर जोर दिया गया था। अशोक के अशोक का मानना था कि पूजा पाठ और अनुष्ठान या फिर कोई कर्म कांड ये सबसे कोई फ़ायदा नहीं होता है, ये सब करना करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आदमी को, इंसान को अच्छे कर्म करने चाहिए, जैसे अपने बड़ों की इज्जत करना, आदर करना और दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार रखना, अपने दास दासियों की निंदा ना करना, अपने दास दासियों के साथ अच्छा व्यवहार करना और बहुत कुछ जो बहुत सारी बातें हैं जो अशोक ने अपने धमम में बताए थे, बताए हैं। और यहाँ धमम का मतलब कर्म से है। आप यहाँ धर्म का मतलब धमम का मतलब कर्म, धर्म, धमम जो है उसका मतलब होता, मतलब है कर्म से, ठीक है। नेक्स्ट है, अशोक ने अपने विचार पत्थरों के ख विचार पत्थरों के खंभों और चट्टानों पर किस भाषा में खुदवाए? तो अशोक जो थे वे वे अपने विचार जो थे वो पत्थर पत्थर पे प्राकृत भाषा में खुदवाए थे, ठीक है। नेक्स्ट है, अशोक के राज्य की राजधानी थी। अशोक के राज्य की राजधानी कलिंग थी। नेक्स्ट है, महामात्य कहा जाता था। महामात्य कहा जाता था, महामात्य किसे कहा जाता था? तो बड़े अधिकारियों को कहा जाता था। महा मतलब ऐसे भी होता है बड़ा, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इसे बड़े अधिकारी कहा जाता था, ठीक है। नेक्स्ट है, सम्राट अशोक किस धर्म को मानने वाला था? तो जो सम्राट अशोक थे वो बुद्ध के बुद्ध के उपदेश से बहुत प्रेरित थे और जिसकी वजह से वे उन्हीं के धर्म को मानते थे, बौद्ध धर्म को मानते थे। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा विदेशों से व्यापार और संपर्क। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, प्राचीन समय में श्रेष्ठी, सेट्टी या सेठ कहा जाता था। किसे कहा जाता था? तो व्यापारियों को कहा जाता था। नेक्स्ट है, प्राचीन काल में व्यापार करने व्यापारी दिन में चलते और रात में पड़ाव डालकर रुक जाते थे। वे जब वे जब गांव या जंगलों से गुजरते थे तब वे ऐसा करते थे, ठीक है। नेक्स्ट है, प्राचीन काल में भारतीय व्यापारी इंडोनेशिया, अरब, अफ्रीका आदि देशों में पहुंचते थे। तो ये भारतीय व्यापारी जो थे इन देशों में कैसे पहुंचते थे? तो जल मार्ग से पहुंचते थे, क्योंकि समुद्र था उधर, तो वो स्वाभाविक है वो जल मार्ग से ही जाएंगे। नेक्स्ट है, कुषाण वंश का प्रमुख शासक था। कुषाण वंश का प्रमुख शासक कौन था? कनिष्क था, ठीक है। नेक्स्ट है, सम्राट अशोक के समय सिक्के बनते थे। सम्राट अशोक के समय सिक्के कैसे बनते थे? तो वे चांदी और तांबे से बनते थे। नेक्स्ट है, सम्राट अशोक के समय में सिक्के चांदी या तांबे तांबे के टुकड़ों पर एक तरह से कैसे बनाए जाते थे? तो चांदी या तांबे चांदी या तांबे के जो टुकड़े होते थे उस पर ठप्पा लगा के बनाए जाते थे, ठप्पा लगाकर बनाए जाते थे। आहत मतलब चोट करके या फिर ठप्पा लगा के बनाए जाते थे। तो इसका आंसर हो जाएगा और ठप्पा लगाकर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, विश्व प्रसिद्ध ग्रंथ चरक संहिता और सुश्रुत संहिता किससे संबंधित है? तो ये चिकित्सा शास्त्र से संबंधित है। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा गुप्त काल। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, गुप्त काल में छत्तीसगढ़ को किस नाम से जाना जाता था? तो गुप्त काल में छत्तीसगढ़ को दक्षिण कौशल के नाम से जाना जाता था। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, गुप्त काल में समुद्रगुप्त ने छत्तीसगढ़ के राजा महेंद्र को पराजित करने के बाद उसके राज्य को क्या किया? तो उसके राज्य को वापस कर दिया। नेक्स्ट है, पाटलिपुत्र को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? तो पाटलिपुत्र को वर्तमान में पटना के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, समुद्रगुप्त की प्रशंसा का शिलालेख पाया गया है। तो समुद्रगुप्त की प्रशंसा का शिलालेख जो है वो इलाहाबाद में पाया गया है। नेक्स्ट है, समुद्रगुप्त दक्षिणावर्त दक्षिण भारत के राजाओं को हराने के बाद उनका राज्य क्या किया, उन्हें लौटा दिया। नेक्स्ट है, फाहियान किस देश से भारत आया था? तो फाहियान जो था वो चीन देश से भारत आया था। नेक्स्ट है, गुप्त काल के राजा किस धर्म को मानते थे? गुप्त काल के राजा जो थे वो वैष्णव धर्म धर्म को मानते थे। नेक्स्ट है, गुप्त काल में सबसे प्रमुख खगोल शास्त्रीय एवं गणितज्ञ थे। खगोल शास्त्री एवं गणितज्ञ कौन थे? तो वो आर्यभट्ट थे। नेक्स्ट है, गुप्त काल में फलित ज्योतिष के ज्ञाता थे। फलित ज्योतिष के ज्ञाता कौन थे? तो वे, वे थे बराह मिहिर, बराह मिहिर थे। नेक्स्ट है, गुप्त काल में उच्च कोटि के साहित्य किस भाषा में रचे गए थे? तो उच्च कोटि के साहित्य जो थे वो संस्कृत भाषा में रचे गए थे। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ में गुप्त काल की वास्तुकला की अनुपम कृति लक्ष्मण मंदिर किस स्थान पर स्थित है? छत्तीसगढ़ में जो गुप्त काल की वास्तुकला की अनुपम कृति, वास्तुकला जो होती है जो जिसकी अनुपम कृति है लक्ष्मण मंदिर, वो किस स्थान पर स्थित है? तो वो है सिरपुर में स्थित। और ये चैप्टर भी समाप्त हुआ। नेक्स्ट और सबसे आखिरी चैप्टर है प्रांत राज्यों का युग।
क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, प्रारंभ में हर्षवर्धन के राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो हर्षवर्धन की राज्य की राजधानी थी थानेश्वर। नेक्स्ट है, गुप्त वंश के पतन के ठीक बाद एक प्रसिद्ध राजा हुआ जिसका नाम था, जिसका नाम क्या था? हर्षवर्धन। नेक्स्ट है, हर्षवर्धन ने कन्नौज को नई राजधानी बनाई क्योंकि हर्षवर्धन ने कन्नौज की को नई राजधानी बनाई क्योंकि कन्नौज जो था उसके राज्य के ठीक बीच में पड़ता था, इसलिए वो कन्नौज को नई राजधानी बनाई। इसका आंसर हो जाएगा अ, कन्नौज उसके राज्य के ठीक बीच में पड़ता था। नेक्स्ट है, हर्ष के राज्य में संस्कृत के प्रसिद्ध दरबारी कवि का नाम था। तो उनके प्रसिद्ध दरबारी कवि का क्या नाम था? तो उनका नाम बाणभट्ट था। नेक्स्ट है, हर्ष चरित हर्षचरित पुस्तक के लेखक हैं। हर्ष हर्षचरित पुस्तक के लेखक कौन है? तो वो बाणभट्ट है। नेक्स्ट है, हर्ष के शासन में चीन का चीन का सॉरी यहाँ पे होना चाहिए चीन से चीन से भारत आने वाले बौद्ध भिक्षु का नाम था। तो बौद्ध भिक्षु का क्या नाम था? बौद्ध भिक्षु का नाम था हयान तशांग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सात, राजा हर्ष किसके उपासक थे? तो राजा हर्ष जो थे वो शिव के उपासक थे। नेक्स्ट है, बौद्ध भिक्षु हयान तशांग किस देश से भारत आया था? तो हयान तशांग जो था वो चीन देश से भारत भारत आया था। नेक्स्ट है, हर्ष के काल में नालंदा शिक्षा का केंद्र था क्योंकि हर्ष के समय में नालंदा शिक्षा का केंद्र क्यों था? क्योंकि राजा शिक्षा का संरक्षक था। नेक्स्ट है, हर्ष के काल में छत्तीसगढ़ में बौद्ध शिक्षा बौद्ध शिक्षा का केंद्र था। कौन था बौद्ध शिक्षा का केंद्र? तो बौद्ध शिक्षा का केंद्र कहाँ था? तो सिरपुर में। नेक्स्ट है, दक्षिण भारत के चालुक्य वंश के राजा पुलकेशिन द्वितीय किससे पराजित किससे पराजित हुए थे? तो राजा पुलकेशिन द्वितीय जो थे वो किससे पराजित हुए थे? वो पराजित हुए थे नृ नृसिंह वर्मन से। नेक्स्ट है, चालुक्य राजा की राजधानी का नाम था। चालुक्य राजा की राजधानी का नाम था वातापी वातापी। नेक्स्ट है, चालुक्य कला के प्रेमी व संरक्षक थे, इसलिए उन्हें इसलिए उन्हों उन्होंने चट्टान खोदकर गुफाएं व मंदिर बनवाए। वो कला के प्रेमी थे, इसलिए उन्होंने क्या करवाया था? चट्टान को खोदकर गुफाएं व मंदिरें बनवाए थे। नेक्स्ट है, पल्लव वंश के राजाओं की राजधानी थी। पल्लव वंश की राजा की राजधानी कहाँ थी? तो उनकी राजधानी थी कांचीपुरम। कांचीपुरम पल्लव वंश की राजा की राजधानी थी। नेक्स्ट है, शिव व विष्णु के उपासक राजा थे। विष्णु के उपासक यानी शिव और विष्णु को मानने वाले राजा थे। कौन थे? तो वो पल्लव थे। नेक्स्ट है, पत्थर के विशाल शिलाओं को काटकर मंदिर का रूप दिया गया। तो।
मंदिर का रूप दिया गया। ये कहाँ पे दिया गया? तो महाबलीपुरम में, जो कि भारत के दक्षिण में है। वहाँ पे क्या किया जाता था कि पत्थर का जो विशाल पहाड़ियाँ जो होती थी, विशाल शिलाएँ जो होती थी, उसको काट कर और मंदिर बनाया जाता था। वहाँ की मंदिरों की यही खासियत थी कि वहाँ पे जो भी मंदिर बने हैं वो एक बहुत बड़े विशाल तराश कर उस पर नक्काशी करके बनाया गया था और इसलिए इसे एकाश में भी कहा जाता है। न, तो इसी के साथ ये क्लास सिक्स का चैप्टर समाप्त होता है। और मैं यही बोलूँगी कि अगर आपको अच्छा लगा हो ये वीडियो तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए HINDI CLUB को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।